जय माता दी। Vaishno Devi से जुड़ी हर लेटेस्ट जानकारी जानने के लिए सब्सक्राइब करें devotional point और बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं।
जय माता दी। अगर आप भक्त भी श्री माता vaishno devi yatra पर दर्शन करने के लिए अगस्त महीने में अपने परिवार के साथ आ रहे हैं तो मौसम से जुड़ी बहुत ही बड़ी अपडेट जानना ना भूलें। साथ ही बात करेंगे क्या हेलीकॉप्टर सेवाएं इस समय चल पा रही हैं, मौसम कैसा बना हुआ है, भक्तों की भीड़ कैसी है, दर्शन किस प्रकार हो रहे हैं, क्या यात्रा पर जाना इस समय सुरक्षित होगा। संपूर्ण जानकारी जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखना ना भूलें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो बढ़ते हैं वीडियो में आगे। आप भक्तों की जानकारी के लिए बता देना चाहता हूँ, श्री माता vaishno devi yatra पर आने वाले श्रद्धालुओं के लिए मौसम से जुड़ी काफी बड़ी खबर है। दरअसल पिछले कुछ दिनों से देखा जा रहा है मानसून के चलते काफी ज्यादा बारिश यात्रा पर देखने को मिल रही है, ना सिर्फ जिसकी वजह से यात्रा पर ठंड बढ़ गई है, Landslide की संभावना भी बढ़ गई है। ऐसे में काफी बड़ा प्रश्न भक्तों के मन में आता है कि क्या यात्रा इस समय सुरक्षित है, क्या यात्रा पर भक्तों को जाना चाहिए? तो इसका जवाब है हाँ। आप भक्तों को बता देना चाहता हूँ फिलहाल श्री माता vaishno devi yatra पूरी तरीके से सुरक्षित है। हालांकि भारी बारिश बीच बीच में हमें देखने को मिला करती है, ऐसा नहीं है कि पूरे दिन ही बारिश हो रही है, परंतु जब भी बारिश होती है तो काफी लंबे समय के लिए हमें बारिश देखने को मिला करती है। परंतु बारिश के चलते भी बीच बीच में कई बार Landslide की संभावना बन जाती है, जिसके बाद कई बार रास्तों को डाइवर्ट करना पड़ता है या फिर बंद करना पड़ता है। ऐसे में आप कोशिश करें, अगर एक दिन दो दिन सोचकर चल रहे हैं यात्रा के लिए तो एक एक्स्ट्रा दिन ही लेकर चलें, जिससे कि कहीं ना कहीं आप यात्रा करने के समय को लेकर चिंतित ना रहें और आप यात्रा भी आराम से करें, सफलतापूर्वक करें। बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है, आप यात्रा पर आराम से जा सकते हैं। माता रानी की यात्रा पर आने वाले भक्तों को न सिर्फ भारी बारिश मिल रही है, साथ ही साथ ठंड भी हो रही है। ठंड के लिए आप अपने साथ कपड़े जरूर लेकर जाएं ठंड के लिए, जिससे कि आप भक्त ठंड से परेशान ना हो। साथ में बच्चे, बड़े बुजुर्गों, खास करके उनके लिए तो कपड़े अच्छे से लेकर ही जाएं। मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। बताना ना भूलें आप यात्रा करने के लिए कब आने वाले हैं। यात्रा पर पहले ही दर्शन कर चुके तो अपना अनुभव भी हमें शेयर कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ते हुए बात करते हैं, आप यात्रा पर जाने वाले हैं तो क्या हेलीकॉप्टर की सेवाएं आप भक्तों को मिलने वाली है, साथ ही दर्शन किस प्रकार हो रहे हैं, रुकने की क्या व्यवस्थाएं हैं, बैटरी कार समेत आपको क्या कुछ और फैसिलिटीज मिल सकती हैं। भक्तों को बता देना चाहता हूं, अगर आप यात्रा पर आने वाले हैं तो माता रानी के भवन में दर्शन करने के लिए फिलहाल भक्तों को 15 से 20 मिनट, आधे घंटे का ही समय लगता है। साथ ही साथ अगर आप दर्शन एक बार, दो बार, पांच बार भी करना चाहते हैं तो आराम से दर्शन कर पाएंगे, क्योंकि भवन पर भीड़ बहुत ही ज्यादा कम है। तो माता रानी के दर्शन भी बहुत आराम से हो रहे हैं। बात कर लेते हैं यात्रा पर आने वाले भक्तों को अपने साथ रेनकोट और छाता जरूर लेकर आना है, क्योंकि बारिश के चलते कई बार दिक्कतें हो जाती हैं। ऐसे में आप यात्रा बिना रुके भी कर पाएंगे अगर आपके पास रेनकोट या बारिश के लिए छाता भी है। वहीं अर्धकुंवारी मंदिर परिसर की बात करें तो गर्जुन गुफा में भक्तों को दर्शन करने के लिए अभी 1 से 1.5 दिन की वेटिंग देखने के लिए मिल रही है, जो कि काफी कम समय है। चाहे तो आप वहां पे 300 350 वाली पर्ची भी कटवा सकते हैं और आराम से अर्धकुंवारी मंदिर में दर्शन कर सकते हैं, गर्जुन गुफा में दर्शन कर सकते हैं। माता रानी की यात्रा पर आने वाले श्रद्धालु जो हेलीकॉप्टर के माध्यम से आना चाहते हैं, क्या वो आ पा रहे हैं, इसके बारे में बात कर लेते हैं। अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें।
भक्तों बता देना चाहता हूँ, भारी बारिश के चलते आजकल देखा जा रहा है कि शायद ही हेलीकॉप्टर की सेवा यहाँ भक्तों को मिल पाए। उसका बड़ा कारण यही है कि जब बारिश बहुत ज्यादा होती है तो श्राइन बोर्ड हेलीकॉप्टर की सेवाओं को स्थगित कर देता है, बंद कर देता है, जिसके चलते जिनकी बुकिंग भी है वो भक्त भी नहीं जा पाते। ऐसे में या तो आपको इंतजार करना होता है मौसम का सही होने का, या फिर आप रिफंड भी ले सकते हैं श्राइन बोर्ड से। रिफंड लेने के लिए भी आपको हेलीपैड पर जाना होता है, चाहे आप कटरा हेलीपैड पर हो या फिर संजी छत के हेलीपैड पर हो। वहां से आप अपनी स्टैंप लगाते हैं टिकट के ऊपर, तब आपको रिफंड इनिशिएट होता है, अन्यथा आपको रिफंड भी नहीं मिलता है। इस चीज का आपको ध्यान रखना है। ऐसे में अगर हेलीकॉप्टर कैंसिल हो जाता है तो आपको पैदल यात्रा करनी होगी या घोड़े का पिट्टू पालकी के माध्यम से यात्रा करनी होगी। आशा करूंगा आप यात्रा पर जरूर आएंगे और आप भक्तों को कोई भी परेशानी नहीं होगी, ऐसी मैं कामना करता हूँ। माता रानी की यात्रा पर आने वाले भक्तों को क्या बैटरी कार की सेवाएं मिल पा रही हैं, इसके बारे में बता देना चाहता हूँ। बैटरी कार की सेवाओं की बात करें तो भक्तों को जरूर इस समय सेवाएं मिल पा रही हैं बैटरी कार की, परंतु जब भूस्खलन हो जाता है हिमकोटी मार्ग पर, जो कि अर्धकुंवारी से भवन की ओर रास्ता जाता है उस पर, तो ऐसे में बैटरी कार की सेवाओं को सबसे पहले श्राइन बोर्ड को रोकना पड़ता है, क्योंकि कहीं ना कहीं भक्तों की सुरक्षा श्राइन बोर्ड के लिए प्राथमिकता बन जाती है। आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। बताना ना भूलें आप यात्रा करने के लिए कब जाने वाले हैं। यात्रा पहले कर चुके थे, अनुभव भी हमें कमेंट में शेयर कर सकते हैं। वहीं अगर आप चाहते हैं यात्रा से जुड़ी रोजाना ताजा तस्वीरें, पिंडी रूपी दर्शन प्राप्त करना, तो आप हमें इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आपकी स्क्रीन पर भी मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय माता दी।